क्या कह रहा है ये? जैसे पहले किया ना वैसे ही करना है। हमारे पास फॉर्मूला है m dv by dt is F external plus U relative dm by dt. ठीक है। Find the law according to which the mass of rocket varies with time when the rocket moves with constant acceleration. इसका मतलब M A acceleration constant है, ये डायरेक्शन पॉजिटिव ले ली, मान लो ऐसे चल रहा है। The external forces are absent, this is zero हो गया। Gas escapes with constant velocity u relative to the rocket. वो लेफ्ट की तरफ इजेक्ट हो रही होंगी गैसेस, हाँ या ना, क्योंकि एक्सेलरेशन इधर की तरफ है, वेलोसिटी इधर की तरफ है, और जो ये डीएम है ये हमारा यू रिलेटिव से इधर जा रहा है, तो minus u relative dm by dt. बोलो हाँ। ये बकवास क्वेश्चन हो गया। A D T, A constant है, is minus u r dm by m, integrating time t zero पे mass is m naught, final mass is m at time t, तो ये आ जाएगा A T by U R, A T by U R negative sign e to the power m naught is m. Done हो गया।
हाँ।
ओके, ऐसे ही ये वाला करते हैं। तो कुछ लोग ना variable mass system के अलग-अलग फॉर्मूले यूज कर रहे होते हैं। मैंने कहा है कि एक ही फॉर्मूला रखना और उसी से सारे क्वेश्चन हो जाएँगे। अब जैसे ये वाला है, a cart loaded with sand, ये कार्ट है loaded with sand, moves along a horizontal plane due to constant force F coinciding in the direction with the cart's velocity vector. मतलब वेलोसिटी वेक्टर के साथ ही है, एक्सेलरेशन इधर की तरफ ही होगी। In the process the sand spills through the hole in the bottom. यहाँ पर होल हो गया और सैंड स्पिल हो रहा है एट अ कांस्टेंट इतना केजी पर सेकंड। बेटा ये ध्यान रखना, किसी इंस्टेंट पे इसकी वेलोसिटी है तो जो डीएम है वो जब इससे डिटैच होगा, क्या मैं कह सकता हूँ इसकी वेलोसिटी भी v ही होगी। U रिलेटिव इस केस में क्या हो जाएगा, जीरो। बोलो हाँ।
क्यों?
अरे भाई इसके अंदर ये थोड़ी हुआ है कि क्या बोलते हैं कि उसको फेंका गया है विद रेस्पेक्ट टू एम। ये जो एम है और ये जो डीएम है, पिछले क्वेश्चनों में मैंने क्या किया था, रॉकेट वाले क्वेश्चन थे तो उसमें डीएम को एम के रेस्पेक्ट में फेंका गया था। इसमें कह रहा है कि गड्ढे से सैंड गिर गया, अब गिर गया तो इनिशियल वेलोसिटी दोनों की सेम मानेंगे नहीं मानेंगे?
अच्छा।
यही ट्रिक है इस पूरे क्वेश्चन की कि भाई इसके अंदर यू रिलेटिव जीरो है, दैट इज होल क्वेश्चन। इसने एक्सेलरेशन एंड वेलोसिटी पूछा है एट टाइम टी, हाँ या ना? इनिशियली मूवमेंट पे इसने कहा है टी जीरो पे, टी जीरो पे मास एम नॉट है, वेलोसिटी जीरो है। तो टाइम टी पे मैं equation बनाऊंगा तो क्या कहूंगा, M D V by D T, M D V by D T, ये direction positive, is equal to, is equal to, uh, क्या बोलते हैं, एफ एक्सटर्नल, एफ एक्सटर्नल, हाँ या ना, F external plus U relative zero D M by D T. Got it?
हाँ।
ये मास कब का मास होता है? ये मास टाइम टी का मास होता है, ये मास टाइम टी का मास होता है। Can I से this can be written as M naught minus mu T,
हाँ।
सही है?
हाँ।
तो हम ये कहेंगे एक्सेलरेशन तो अभी निकल गया, एक्सेलरेशन तो अभी निकल गया, this is F upon, F upon M naught minus mu T. अब वेलोसिटी पूछा है, इसको लिख देना डीवी बाई डी टी, तो ये हो गया dv is equal to F upon M naught minus mu T D T, time T zero पे velocity zero, velocity v at time t, तो v आ जाएगा F by minus mu, F by minus mu L N M naught minus mu T by M naught. Negative को एडजस्ट कर देना, तो वेलोसिटी एट टाइम टी आ गया F by mu L N M naught upon M naught minus mu T. Got it? ये इंपॉर्टेंट था कि यू रिलेटिव जीरो है, ये इंपॉर्टेंट था कि यू रिलेटिव जीरो है, ठीक है कि नहीं है?
हाँ।
अब ये क्वेश्चन समझ में आ गया। इसी के, इसी वीडियो में दूसरा क्वेश्चन करते हैं जिसमें थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन वो डिफरेंस को ही पहचानना जरूरी है। ये क्वेश्चन है, दिख रहा है?
हाँ।
A flat car of mass m naught starts moving to the right due to constant force, F constant है. Sand spills on the horiz-, uh, flat car from a stationary hopper. ये रेस्ट पे है, ये रेस्ट पे है. The velocity of loading is constant and equal to mu kg per second. Find the time dependence of velocity and the time dependence of acceleration. Friction is negligibly small. Friction is negligibly small. तो मतलब ठीक है in the process of loading. अब सुनो मेरी बात, इसके अंदर किसी इंस्टेंट पे देखा जाए, किसी इंस्टेंट पे देखा जाए, कलर चेंज कर लेते हैं, इसकी वेलोसिटी v है, उस इंस्टेंट पे ये डीएम आके ऐड होएगा। बोलो हाँ।
हाँ।
इसकी वेलोसिटी कितनी है ग्राउंड फ्रेम में? जीरो है।
हाँ।
ऐसी तो गिर रहा है ये, आके बस बैठ गया इस पे। गॉट इट और नॉट?
हाँ।
तो इस इंस्टेंट पे एक्सेलरेशन ए मान लो, तो हम कहेंगे इस इंस्टेंट का mass into dv by dt, इस इंस्टेंट का mass into dv by dt, इधर डायरेक्शन को पॉजिटिव लिया है, इज एफ एक्सटर्नल एफ हो गया, plus u relative, u relative dm by dt करते हैं। बोलो हाँ बेटा, ये बता दो यू रिलेटिव क्या चीज है?
हाँ।
U relative is velocity of dm, is velocity of dm with respect to car. Car की वेलोसिटी v है, तो वेलोसिटी ऑफ डीएम क्या हो जाएगी इधर की तरफ, रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाएगी माइनस इधर की तरफ v। बोलो हाँ।
हाँ।
Velocity of sand with respect to car करना है, तो that is velocity of sand minus velocity of car. अब समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ सर, हाँ।
तो ये आ गया m dv by dt, m dv by dt is f, is f minus v और dm by dt को लिख दिया म्यू। चलेगा?
हाँ।
Rate of increase of mass dm by dt, ये कैपिटल M हो गया ना dm by dt। और इस इंस्टेंट पे क्या मैं इस मास को बोल सकता हूं that is m naught plus mu t? ये mass of that car plus sand है एट टाइम टी।
हाँ।
हाँ या ना? अब क्या करें, ये हो जाएगा हमारा dv by dt, dv by dt पता ही नहीं क्या हो जाएगा, f minus mu v upon m naught plus mu t. Velocity at time t पूछा है, तो dv वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म दिख रहा है, f minus mu v is dt upon M naught plus mu T, integrating time T zero पे वेलोसिटी जीरो, टाइम टी पे वेलोसिटी वी, ये आ जाएगा L N L N F minus mu V upon F divided by one by minus mu, ये हो जाएगा L N M naught plus mu T by M naught और ये हो जाएगा one by mu.
माइनस।
Negative sign रह गया भाई, नेगेटिव साइन रह गया तो फ्लिप कर दो ना, ये आ गया one minus mu V by F और ये आ जाएगा M naught upon M naught plus mu T. पूछा क्या था इसने? वेलोसिटी एट टाइम टी। भाई पूछा क्या था? वेलोसिटी एट टाइम टी पूछा था। वेलोसिटी को थोड़ा साइड ले जाओ तो ये आ गया one minus M naught upon M naught plus mu T is mu V by F. तो एम नॉट एम नॉट कट गया, ये आ गया mu T upon M naught plus mu T into F by mu, ये काट देना, ये वेलोसिटी एट टाइम टी आ गया। गॉट इट? ये आ गया F T upon M naught plus mu T, this is velocity at time T. और क्या पूछा था? Acceleration at time T. Acceleration at time T तो यहीं पे नहीं निकल जाएगा, यहाँ पे दिक्कत थी, यहाँ पर यहाँ से निकल जाना चाहिए था, ये यही तो हो गया एक्सेलरेशन। यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, वेलोसिटी के टर्म्स में आ रहा है तो वेलोसिटी की वैल्यू डालनी पड़ेगी, हाँ या ना?
हाँ।
मतलब लग रहा था कि भाई ऊपर से ही आ जाएगा, ऊपर से नहीं आएगा। Acceleration at time T, time का फंक्शन चाहिए ना, तो यहाँ पर एक्सेलरेशन में ये वेलोसिटी भी तो टाइम पे डिपेंडेंट है, तो कुछ नहीं करना, मैनिपुलेट सा करना होगा, मेरे ख्याल से उससे मैच हो जाएगा आंसर कि एक्सेलरेशन एट टाइम टी क्या हो जाएगा, F minus mu V, V को लिख देना F T upon M naught plus mu T upon M naught plus mu T, ठीक है।
में कट जाएगा।
म्यू एफ टी कट जाएगा, ये आ जाएगा M naught F, M naught F upon M naught plus mu T का whole square, that's acceleration as time t.
होल स्क्वायर।
Done. इसी का भाई बंधु क्वेश्चन मैंने देखा था कहीं ना कहीं, लेट अस सी। जैसे ये क्वेश्चन बताया ना मैंने, ये इरोडोव में क्या है कि फोर्स कांस्टेंट लगा दी और सैंड घेरते गए, गे-, सैंड घेर घेर के उसके ऊपर रखते गए, तो उससे उस पे ये कह रहा है एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा।
हाँ।
इसी का भाई बंधु क्वेश्चन मैंने कहाँ देखा था, फर्स्ट ईयर की बुक में देखा था अपनी, आईआईटी में जब फर्स्ट ईयर में कर रहे थे, उसमें क्या किया था, ये दे दिया था, यही प्लैंक दे दिया था, उसकी इनिशियल वेलोसिटी दे दी थी वी नॉट, इसका मास दे दिया था एम नॉट, और ये फ्रिक्शनलेस ग्राउंड पे भाग रहा था, ये फ्रिक्शनलेस ग्राउंड पे भाग रहा था, चलेगा। और इसने कहा कि ऊपर से इस पे गिरने लगा, ऊपर से इस पे गिरने लगा, चलेगा।
हाँ।
और ये गिरने लगा कितने से, म्यू रेट से गिरने लगा। अब velocity as a function of T बता दो, इसमें एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहे, हाँ या ना? इसमें एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहे। तो चलो एक काम करो, तब भी ये मान लो कि ये इधर की तरफ सपोज एक्सेलरेट कर रहा है, ये डायरेक्शन पॉजिटिव है, ये डायरेक्शन नेगेटिव, अपने आप नेगेटिव हो जाएगा। Mass at time t, mass at time t into dv by D T कर दूं,
हाँ।
और फिर मैं कह दूंगा यू ये हो जाएगा F external, F external plus U relative D M by D T, चलेगा।
हाँ हाँ हाँ।
ये जीरो है, ये हो जाएगा मास एट टाइम टी को लिख सकता हूं M naught plus mu T, dv by D T कर दिया। यू रिलेटिव क्या आ जाएगा, यू रिलेटिव आ जाएगा उस इंस्टेंट पे वेलोसिटी इसकी v है, इसकी जीरो है, तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या आ जाएगी, minus v into dm by D T आ जाएगा। बोलो हाँ सही है,
हाँ। हाँ।
ओके। और dm बाई डी टी उस इंस्टेंट पे कितना होगा, म्यू ही हो जाएगा।
ये
ओके ओके ओके, तो, तो ये आ गया minus mu D T upon M naught plus mu T is dv, integrating initial velocity is v naught at time t0, time t पे वेलोसिटी हो गई v, चलेगा।
हाँ हाँ।
तो ये कितना आ रहा है, v minus v naught, v minus v naught is minus mu upon mu ln ln m naught plus mu t upon m naught, ये कट गया, तो वेलोसिटी एट टाइम t आ गया v naught minus v naught minus ln m naught plus mu t by m naught। ऐसे उसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी, सही है।
हाँ।
और फर्स्ट ईयर की बुक में मेरे को ये अब भी याद है कि उसमें जानते क्या लिखा था, वेलोसिटी कम क्यों हो रही है। मैं ये कह सकता हूं कि जब ये सैंड आके टकराता है इस पे, इस, इस प्लैंक पे, तो फ्रिक्शनल इंपल्स लगती है सैंड पे आगे की तरफ और मास पे पीछे की तरफ, इसलिए वो मास रिटार्ड कर रहा है।
हाँ।
अब समझ में आ रही है बात?
हाँ।
समझे कि नहीं समझे
हाँ हाँ।
भाई? कि, किसी इंस्टेंट पे डीएम इस पे जब आके टकराता है, डीएम इस पे आके टकराता है, नीचे तो फ्रिक्शन नहीं है, इसकी वेलोसिटी जीरो है, इसकी वेलोसिटी we होती है, ये डीएम इस पे आके टकराएगा तो इसके ऊपर इधर की तरफ फ्रिक्शन लगेगा, इस पे इधर की तरफ फ्रिक्शन लगेगा, तो टेक्निकली ये रिटार्ड कर रहा होगा। बोलो हाँ, इस फ्रिक्शन के कारण। अब समझ में आ रहा है लॉजिक?
हाँ सर।
समझे नहीं हो? ये समझने का प्रयास करो कि कल ये क्वेश्चन के अंदर मजे लेता, वो ये कह देता प्लैंक इज स्मूथ, तो ये सारा झंझट हो ही नहीं सकता। इसलिए उसने ये चीज कही थी सोचने के लिए। कल वो कह देता कि जमीन तो स्मूथ थी, there is no friction between plank and the sand, do you realise कि ये सारा झंझट होता ही नहीं, क्योंकि सैंड पीछे ही गिरता रहता, क्योंकि उसकी वेलोसिटी कभी आती ही नहीं, उस पर फ्रिक्शन लग ही नहीं रहा।
हाँ।
क्योंकि इस, इस पे, इस पूरे, इस, इस पूरे अजम्पशन में क्या बन रहा है, हम ये मान रहे हैं डीएम इस एम नॉट एम पे ऐड होता गया, ऐड होता गया मतलब एक बन के वी से जा रहा है बाद में, हाँ या ना, किसी इंस्टेंट पे, तो वो एक बना ही नहीं ना उसमें, अगर फ्रिक्शन है ही नहीं तो।
लेकिन सिस्टम का हाँ।
अब समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? फ्रिक्शनल इंपल्स लगेगी ही नहीं, ये variable mass system बनेगा ही नहीं, एम नॉट अलग ही चलता रहेगा और एम अलग पड़ा रहेगा। गॉट इट और नॉट?
तो सर उस पर मास इकट्ठा भी तो होता जाएगा।
नहीं, मास इकट्ठा होता है, उनमें इंटरेक्शन तो हो ही नहीं रहा एक्स एक्सिस में। एक्स एक्सिस में is there interaction between DM and M naught? DM कह रहा है मैं आगे आके पड़ गया, भाई पड़ा रहे, उसकी वेलोसिटी जीरो है, नीचे वाले की वी नॉट है। अब बात समझ में आई मैं क्या बोलना चाह रहा हूं
हाँ।
या नहीं?
हाँ हाँ समझ गया समझ गया।
जैसे इसी का एक और क्वेश्चन बनाने की कोशिश करते हैं। एक्सटर्नल फोर्स लगाए बिना, एक्सटर्नल फोर्स लगाए बिना ये प्लैंक ले लिया, इसका मास ले लिया एम नॉट, इसको वेलोसिटी दे दिया V naught, time T zero है, और ये कह रहे हैं यहाँ पर छेद है और उससे सैंड बाहर गिर रहा है, अ, ये सैंड गिर रहा है, कितने रेट से गिर रहा है? म्यू रेट से गिर रहा है। किसी टाइम टी पे मैं ये कह सकता हूं, मान लो इसकी वेलोसिटी हो गई वी, मेरी फील ये आ रही है कि वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी इस केस में, लेकिन let us see, let us see, जब ये डिटैच होगा इसकी वेलोसिटी भी वी ही होगी, हाँ या ना?
हाँ।
इस इंस्टेंट पे क्या लिखूंगा, M M dv by D T, F external इस केस में है नहीं, यू रिलेटिव इस केस में जीरो है, into D M by D T.
हाँ।
बोलो हाँ।
हाँ।
और ये m एट टाइम टी को तुम चाहो तो लिख भी सकते हो m naught minus mu t. बोलो हाँ। तुम्हें रियलाइज हो रहा है इसमें dv by D T zero आ रहा है, तो क्या मैं कह सकता हूं v is v naught, velocity remains constant. अब तुम ये कहोगे यार इसका तो मास चेंज हो रहा है सिस्टम का, मैंने कहा तुम समझे नहीं हो। जब सैंड डिटैच हो गया तो ये जो डीएम बाहर भी चला गया ना, ये भी वी नॉट से ही चल रहा है, मोमेंटम में तो चेंज आया ही नहीं है पूरे सिस्टम का,
हाँ।
समझे? मैं पहले से ही फील आ रही थी मुझे कि यार वो डिटैच होएगा ना, वो भी वी नॉट से चलता रहेगा उसका, तो इसका मतलब जो एम नॉट है ना उसका, उसकी वेलोसिटी चेंज ही नहीं होगी।
हाँ।
इसमें फोर्स कहाँ लगी? एम, एम पे कभी फोर्स लगी है कोई जो इसको एक्सेलरेट या रिटार्ड करे?
नहीं नहीं।
अब समझ में आया या नहीं आया?
हाँ।